dhamtari में हिन्दू साम्राज्य दिवस मनाने जा रहा है। 26 तारीख को हिन्दू साम्राज्य दिवस मनाया जाना है। इससे पहले dhamtari में आचार्य अंकुर आर्य की मौजूदगी ये युवाओं के लिए प्रेरणादायी है। वो हिंदुओं को एक करने के लिए, सनातनी करने के लिए, वैदिक धर्म से जोड़ने के लिए, जो थोड़े से बिखराव में है अपनी अपनी छोटी-छोटी कुरीतियों की वजह से या जो उनको गलत बताया गया अनभिज्ञता की वजह, वजह से, नादानी की वजह से, उन सबको एक करने का उद्देश्य एक 26-27 साल का युवा लिया हुआ है। और यह इस, इनका एक ही उद्देश्य है कि इस देश में जो भाईचारा है वो बनी रहे, लेकिन भाईचारा के लिए हिंदू धर्म के साथ समझौता नहीं किया जाएगा, हिंदू धर्म हिंदुस्तान के साथ समझौता नहीं किया जाएगा। ऐसे, अ, बहुत कम आयु के विचारक से हम मुखातिब हैं और उनसे जानेंगे कि असल में सनातन धर्म क्या है, वैदिक धर्म क्या है, जो समस्याएं भारत में भी सामने दिख रही हैं उनका निराकरण कैसे किया जा सकता है। आइए उनसे चर्चा करते हैं। सबसे पहले उनसे जानते हैं कि क्या है हिंदू साम्राज्य, क्या है हिन्दू साम्राज्य दिवस, क्यों मनाया जा रहा है, क्या वजह है कि हिंदुस्तान में अपने ही पर्व को मनाने के लिए कल जो हमने dhamtari में देखा कि रैली को पुलिस ने रोक दिया, डाइवर्ट कर दिया, अपने ही देश में अपने ही, अ, एक कार्यक्रम को प्रशासन और शासन के हिसाब से चलाना पड़ रहा है। यह तो बहुत बड़ी विडंबना है और ऐसी विडंबनाओं से जूझता या भारत या सनातनी भारत या वैदिक भारत आगे कहाँ जाएगा। आइए बात करते हैं उनसे। सबसे पहले पूछते हैं कि क्या है हिंदू साम्राज्य, उसका मोटिव क्या है, बताएंगे श्रीमान।
अ, सबसे पहले तो मैं आपके चैनल को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि आप लोगों ने एक इनिशिएटिव लिया है कि हिन्दू साम्राज्य दिवस को हम जन सामान्य तक पहुंचा पाएं और इसमें सर्वप्रथम सबसे बड़ा जो योगदान है आप ही सब लोगों का, मीडिया का ही योगदान है। और आपने पूछा कि हिन्दू साम्राज्य दिवस है क्या, और इस प्रश्न का उत्तर भी आप ही ने दे दिया कि हिन्दू साम्राज्य दिवस वास्तव में इसकी आवश्यकता क्यों। हिन्दू साम्राज्य दिवस का यदि हम इतिहास देखें तो प्रत्येक हमारे जितने भी राजा रहे हैं और विधर्मियों के द्वारा जो हमारे एक हिंदुओं को, सनातन वैदिक सभ्यता को नष्ट करने का जो कार्य किया गया है, चाहे वो, अ, लोधी समुदाय के लोग थे जो बहलोल लोधी हुए, चाहे हमारे, अ, तक्षशिला नालंदा विश्वविद्यालय को जलाने वाले जो, अ, खिलजी समुदाय के लोग हुए, ये सभी लोगों ने जो वैदिक सनातन सभ्यता को विनष्ट करने का कार्य किया, तो उसकी पुनर्स्थापना कौन नहीं करना चाहेगा। उसको पुनर्स्थापित करने हेतु जो एक कार्य करने का जो संकल्प उठाया था, उस संकल्प की अगर हम बात करें तो सर्वप्रथम हमारे जो शिरोमणि रहे हैं महाराज शिवाजी, उन्होंने इस संकल्प को उठाया, महाराणा प्रताप ने उस संकल्प को उठाया, पृथ्वीराज चौहान जी ने उस संकल्प को उठाया और हमारे गुरु तेग बहादुर जी हुए, गुरु गोविंद सिंह साहब हुए, उसके उपरांत हमारे चार साहेबजादे हुए, उसके साथ ही साथ हरि सिंह नलवा हुए, या फिर आप देखें कालांतर में जितने भी हिंदू साम्राज्य को स्थापित करने के लिए लोग खड़े हुए, हमारे महापुरुष खड़े हुए। अब बात यह आती कि क्यों खड़े हुए? यदि यहाँ हिंदू साम्राज्य होता तो आपने बताया कि कल dhamtari में जो हमें देखने को मिला है, dhamtari में हमें क्या देखने को मिला है कि एक जो हमारी एक बाइक रैली जिस रास्ते से निकलनी थी उसको डाइवर्ट किया गया, हाईवे पूरा जाम हुआ, बच्चों को उसमें चोटें भी आई और हमने उसकी यहीं इसी रेस्ट हाउस में ही एसपी साहब आए हुए थे, हमने उनको भी बताया कि ये जो हुआ है ये ठीक नहीं है, किसी बच्चे को यदि चोट लगती है उसको सेफली निकालना आपका कार्य है। तो इस हिंदू साम्राज्य की स्थापना की आवश्यकता इसलिए है क्योंकि अकेला एक राष्ट्र है और उसमें एक छोटी सी रैली निकालने के लिए भी हमको प्रशासन के नीचे आना पड़ता है। एक छोटा सा हर्ष उल्लास का एक जलसा निकालने के लिए भी हमको प्रशासन के नीचे आना पड़ता है, उसके आदेश का अनुपालन करना पड़ता है। तो हिंदू साम्राज्य की स्थापना क्यों स्थापित करने के लिए हमारे महा जो नायक हुए हैं, सेना नायक महापुरुष हुए हैं, उन्होंने क्यों उठाया था और उसकी आवश्यकता क्यों है, वो हमारे छोटे-छोटे बच्चों ने कल भी देख ली है कि यदि हिंदू साम्राज्य होता तो हमको कम से कम ये कल का दिन जो हुआ है ये नहीं देखना पड़ता।
बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं एक चीज पूछना चाहता हूँ कि हिंदुओं में जो बिखराव है उसकी वजह अप, हम उन लोगों को दे रहे हैं जो हमको काफिर कहते हैं, और जो लोग अपने धर्म को आगे बढ़ाने के लिए अपने हिसाब से, अपने जो भी उनकी नीयत है उसके हिसाब से आगे बढ़ रहे हैं। कमजोरी क्या हम में नहीं है कि हम अपने धर्म को सही से पालित नहीं कर पा रहे हैं, हम अपने घर को संभाल नहीं पा रहे हैं, और जो पड़ोसी चाहता है कि हम लड़ के मर जाएं उसको दोष दे रहे हैं। असल में दोष तो हमारे नींव में है, हमारे नींव को हमने खुद खोखला किया है। आपको क्या इससे आप इत्तेफाक रखते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि वो धर्म नहीं है, अधर्म है, और उनकी स्थापना ही अधर्म की स्थापना के लिए हुई है। कारण ये था कि धर्म तो था, हमारी जो संस्कृति है वो विश्व की सर्वप्राचीन संस्कृति है, जिसकी स्थापना मतलब करने के लिए कोई मनुष्य नहीं आया।
ये कहते हैं कि किसी भी धर्म की स्थापना करने के लिए कोई ना कोई मनुष्य आया है। पहली चीज तो ये है कि मोहम्मद ने कभी भी इस्लाम की स्थापना नहीं की, ईसा मसीह ने ईसाइयत की स्थापना नहीं की, बौद्ध ने बौद्ध धर्म की जो स्थापना या मत की जो स्थापना है वो महात्मा बुद्ध ने नहीं की, महावीर स्वामी ने जैन धर्म की स्थापना नहीं की, किसी भी महापुरुष ने किसी भी धर्म की स्थापना नहीं की। अपनी दुकानदारी चलाने के लिए उनके बाद आने वाले खलीफाओं ने, आने वाले लोगों ने दुकानदारी को चलाने के लिए धर्मों की या पंथों की या संप्रदायों की स्थापना की है। आपने प्रश्न जो उठाया है, मैं मानता हूं कि ये आज के समय में बहुत ही जरूरी प्रश्न है और मैं इस बात को कहता हूं कि ठीक है, इस्लाम हमारे खिलाफ हो सकता है, इस्लामिक लोग हमारे खिलाफ हो सकते हैं, ईसाई हमारे खिलाफ हो सकते हैं, लेकिन हम कहां सो रहे हैं? सबसे बड़ी बात यह है कि अभी पिछले दिनों की बात है कि अंकित श्रीवास्तव जो एक लड़का दिल्ली में मारा गया था और मुसलमान लोगों ने उसको घेर के मारा था और वो अकेला लड़का था। और बात ये आती है कभी-कभी जब हमारे लोग कहते हैं कि इस्लाम जो है वो शांति सिखाता है, इस्लाम जो है वो मजहबी एकता की बात करता है, तो यदि उन दोनों में कोई ऐसी बात थी श्रीवास्तव और लड़की में, तो उसको समझा सकते थे शांति के साथ में, लेकिन उसको समझाया नहीं गया, उसको घेर कर मारा गया। ये जो इस प्रकार का जो अत्याचार है और सार्वजनिक पृष्ठभूमि पर कहा जाता है कि हम शांति प्रिय लोग हैं, तो इस प्रकार से घात लगाना पहली चीज। इस्लाम को फिर भी मैं थोड़ा इस मामले में ठीक मानता हूं कि वो लोग टोपी पहनते हैं, अपना नाम बताते हैं, अपना खत कटवाते हैं, उनकी पहनावे से पता पड़ता है। ईसाइयत में तो आपको पता ही नहीं पड़ेगा, आप मेरे सामने बैठे हैं आपका पता ही नहीं पड़ेगा, आप कड़ा पहन सकते हैं, कुछ भी पहन सकते हैं, ओम भी पहन लेंगे, आपका नाम भी जो भी होगा, सुरेश सोनी, महेश सोनी, जो भी, वो भी रहेगा, लेकिन आप ईसाई बने रहेंगे और आप अंदर ही अंदर काटना शुरू कर देंगे। हम ये जरूर है कि अपने जितने भी हमारे अलग-अलग भिन्न-भिन्न मत पंथ हैं हिंदू में बटे हुए, उनका आपसी सौहार्द बनना आवश्यक है और कहीं ना कहीं वो एक स्थान पर एक है। मैं आपको बताऊं, सतनामियों के मैं घर गया तो वो ओम लिखते हैं। मैं साईं पूजकों के यहाँ पर भी गया जो राम को भले ही ना मानते हो, लेकिन वो ओम का प्रयोग सर्वप्रथम करते हैं। और तस्य वाचकः प्रणवः, योग दर्शन के प्रथम अध्याय का सूत्र है। उसने कहा कि ईश्वर का जो नाम है वो क्या है? ओम है। तो ओम अर्थात ईश्वर का नाम, तो ओम साईं भी हुआ, ओम नमः शिवाय भी हुआ, ओम वासुदेवाय भी हुआ, ओम जय श्री राम भी हुआ। यानी कि जो ईश्वर है, जो सनातन वैदिक सभ्यता के माने हुआ ईश्वर है, उसका नाम तो सब ले रहे हैं। यानी कि एक पॉइंट पर आकर सारे हिंदू एक हैं, सब एक ही छत्र छाया में नीचे हैं। हम ऐसा कैसे मान सकते हैं कि वो भिन्न है? विचारधाराओं में भिन्न हो सकते हैं। उनके एकीकरण का जो कार्य है वो उस युवा समाज ने अपने हाथ में ले लिया है, उसको वो एक करके रहेगा। उसमें हम भी जो भी छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी जो भी भूमिका के लिए युवा समाज हमें तैयार करेगा या आज्ञा देगा, उसके लिए हम तैयार हैं। इसका एकीकरण हम करके रहेंगे। लेकिन ये सभी अधर्मों के लिए हिंदू समाज की, युवा समाज की एक सलाह है और उसको सलाह के तौर पर ही लें कि अभी बहुत देर नहीं हुई है। इस प्रकार से हिंदू समाज में कमियां निकालना, सेंध लगाकर छल बल और कपट से जो धर्मांतरण कर रहे हैं उसको अतिशीघ्र वापस लें, उसको बंद करें। क्योंकि अब युवा समाज जो है आपके साथ में किसी प्रकार की हिंसा से नहीं, मैं कहता हूं तर्क वितर्क के लिए आपसे आंखों में आंखें मिलाकर बैठने के लिए तैयार है। आप सिद्ध कर दीजिए कि उनकी संस्कृति अच्छी है और सिद्ध कर दीजिए कि हमने जो कहा है वो गलत है, हम आपकी बात मान जाएंगे। और यदि आप सिद्ध नहीं कर पाते हैं तो अपना झोला उठाइए और वापस आपको वेटिकन सिटी पहुंचना ही पड़ेगा।
ये बहुत अच्छी बात है कि आप कह रहे हैं कि हिंदू धर्म को एक होना चाहिए, सनातनियों को एक होना चाहिए, हमारे राष्ट्र को एक होना चाहिए, हर व्यक्ति को जो इस देश में है उसको राष्ट्रवादी होना चाहिए। बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो समाज में जो छोटे छोटे हम टुकड़ों में है, 33 कोटि देवी देवता है, सिर्फ कोटि है, कोटि मीन्स मेरे हिसाब से प्रकार होता है, काइंड्स ऑफ गॉड्स। लेकिन कुछ लोग 33 करोड़ देवी देवता कहते हैं। इतने सारे देवी देवता, आप उसको मानते मानते पूरा जन्म आपका खत्म हो जाएगा। तो किसी एक को मानिए। देखिए, आपको इसको आत्मसात करना पड़ेगा कि मुस्लिम खुदा को मानते हैं, ईसाई यीशु मसीह को मानते हैं, किसी एक को मानते हैं और उनमें यह एका है। ऐसी कोई एका वैदिक धर्म को मानने से हो पाएगी क्या? जो लोग धर्मांतरित हो रहे हैं उसका कारण है कि कुछ समाज के ठेकेदार बेवजह का दंड लगाकर छोटी-छोटी बातों में कोई दूसरे दिगर समाज से कोई बच्चा शादी कर लेता है, बच्ची शादी कर लेता है, कर ले, कर लेती है, तो उसके घर को इतना परेशान किया जाता है उस परिवार को कि वो अपने ही उस समाज से, जिस समाज से उनका नाता है, उस समाज से छूट कर बिल्कुल अपना रहन सहन खान पान छोड़ने को तैयार हो जाते हैं। ये जो स्थितियां आ रही हैं, इसके पीछे क्या हमारे वही सामाजिक, हमारे वही हिंदू ठेकेदार नहीं है क्या? क्या इन लोगों पर पहले अंकुश लगाया जाना चाहिए कि नहीं?
वैदिक सनातन सभ्यता का जो ईश्वर कहिए या कुछ भी, उनका एक जो मान्यता है, जो 33 कोटि देवता। पहले तो हमें देवता और भगवान, ईश्वर, परमेश्वर में फर्क को महसूस करना पड़ेगा। मैं आ, ऐसा बताता हूँ कि किसको हम साधारण शब्दों में कैसे समझा सकते हैं ताकि हमारे जन सामान्य की समझ में भी आ सके। ये कहा जाता है कि जो आ, सबसे बड़े भगवान है यानी कि विष्णु जी जो हैं, ब्रह्मा जी विष्णु जी का पूजन करते हैं, विष्णु जी शिव जी का पूजन करते हैं, इसलिए शिव जी सबसे बड़े माने गए हैं। लेकिन महाशिव पुराण जो है उसके अगर अंतर्गत हम पढ़ेंगे तो महाशिव पुराण में भी यह है कि भगवान शिव जब, क्योंकि हमने उन जितने भी उनके चित्र देखे हैं तो वो ध्यान समाधि में बैठे हुए हैं। ध्यान में वो किसका ध्यान कर रहे हैं? तो उन्होंने भी कहा है कि उनका ध्यान जो है वो प्रत्येक क्षण ओम का जाप करते हैं। श्री गीता जी में भी भगवान कृष्ण जी ने कहा है कि अपनी भ्रकुटी के बीच में यहां पर ध्यान लगाएं, आज्ञा चक्र जिसको कहते हैं, दोनों भ्रकुटी के बीच में आज्ञा चक्र में ध्यान लगाएं और ओम का उच्चारण करें, मनी मन ओम का उच्चारण करें।
आज्ञा चक्र,
तस्य वाचकः प्रणवः तज्जपस्तदर्थ भावनम। दो चीज मैंने आपको बताई दी है। योग दर्शन के अनुसार उस ईश्वर का नाम ओम है और पूरे भाव के साथ में उसका जप करना चाहिए, योग दर्शन ऐसा कहता है। वेदों में जाओ तो वेद में भी प्रणव को अर्थात ओम को ही ईश्वर बताया गया है, वो ही नाद है। नासा इस बात को आज सिद्ध कर रही है कि यदि कण कण की आवाज सुनी जाए तो उसमें ओम का ही उच्चारण प्राप्त हो रहा है।
सूर्य के उत्सर्जन से जो
सूर्य के उत्सर्जन से जो और हमारे वायुमंडल में भी ग्रहों के घर्षण से जो वायुमंडल का जो घर्षण, उसकी ध्वनि भी ओम है। सौर मंडल की ध्वनि जो है वो ओम का उच्चारण है। अब ओम की जो हम जो कहते हैं ना कि ब्रह्मा जी ने शुरुआत की, विष्णु का है पालन करना, विस्तार करना, और जो शंकर हैं उनका है अंत करना। आप ओम को वैज्ञानिक दृष्टि से देखिए, ओ यानी कि गले से आरंभ हुआ, यहां से आरंभ हुआ, ओ यानी कि हमारे तालू और जीभ के बीच में इसका विस्तार हुआ, होठों पे आके बंद हुआ, आरंभ, विस्तार, समाप्ति। ओम में ही ब्रह्मा विष्णु महेश है, आरंभ है, विस्तार है, समाप्ति है। ओम को यदि आप एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में देखना चाहें, राम का हो सकता है, कृष्ण का हो सकता है, सबका हो सकता है, लेकिन ओम का कोई भी बहुवचन या द्विवचन भी नहीं हो सकता है। संस्कृत में आप ओम के अन्य वचन नहीं निकाल सकते, अर्थात वो सदा सर्वदा के लिए एक वचन ही है, अर्थात ईश्वर एक है। किसी भी प्रकार से आप ओम के दूसरे वचन आप कोशिश कर लीजिए।
अब रही बात ये कि तैंतीस कोटि के देवता, देवता कौन है जो देता है? अब तैंतीस कोटि में जो तैंतीस प्रकार आपने बिल्कुल सही बताया कि वो तैंतीस प्रकार के हैं, और उसमें जो हैं हमारे ग्रह नक्षत्र, ये सब हैं। ग्रह नक्षत्र जो हैं, पृथ्वी जो है हमारा देवता है, सूर्य हमारा देवता है, हम प्रकृति के उपासक रहे हैं। कोएग्जिस्टेंस हमारे यहाँ वेदों में बताया गया है। कोई यदि आपसे पूछे कि वेदों को एक शब्द में बताइए तो आप कहिए साहचर्यता हिंदी में, कोएग्जिस्टेंस इंग्लिश में। यदि आप पेड़ पौधों से ऑक्सीजन ले रहे हैं तो पेड़ पौधे आपको लगाने पड़ेंगे। साफ सफाई का नियम हमारे यहाँ आरंभ से है, शुरुआत से ही हम पूरे शरीर का सुबह सुबह साफ सफाई करते हैं, अपनी घर की साफ सफाई करते हैं, पड़ोस की साफ सफाई, गलियों की साफ सफाई, फिर वातावरण की साफ सफाई के लिए यज्ञ हवन करते हैं। ये हमारे यहाँ बताया गया। उसी से ऑक्सीजन विस्थापित होती है। इटली के साइंटिस्ट बता रहे हैं, आपके अंग्रेज साइंटिस्ट बता रहे हैं कि यज्ञ करने से ऑक्सीजन विस्थापित होती है। यही हमारा सनातन धर्म हुआ। हमने तो मान लिया कि हमारे तैंतीस कोटि देवी देवता जो हैं या फिर तैंतीस कोटि देवता जो हैं वो हमको देते हैं और वो सबके सब निर्जीव अवस्था में है और उसी से ही हमारा शरीर बनता है। हमारा परमपिता परमेश्वर एक है। आपने जो बात कही कि ईसाइयों में, ईसाइयों में जो पवित्र आत्मा अलग है, यहोवा परमेश्वर अलग है, यीशु परमेश्वर अलग है, और इनके जितने भी पोप बनते हैं वो सभी पूजनीय हैं। हम ये इस भ्रांति में ना रहें कि केवल यीशु मसीह पूजनीय है, वहां यहोवा भी पूजनीय है, यहोवा की फैमिली भी पूजनीय है, यहोवा के गधे घोड़े खच्चर भी पूजनीय है, यदि आप अच्छी तरीके से बाइबल पढ़ें। और फिर यीशु मसीह के विषय में भी मैं क्यों उदाहरण में बोलता हूं कि ये कहते हैं कि पुनर्जन्म नहीं होता है, लेकिन यीशु मसीह जो है वो बार बार पुनर्जन्म ले रहा है इनके अनुसार, कथनानुसार। दूसरा, यदि इस्लाम की बात करें तो उन्होंने क्यों कहा, पहले तो कहते हैं कि जो अल्लाह है, अल्लाह के अलावा किसी का भी नाम लेने योग्य नहीं है। आप कहते हैं सवा लाख हमारे नबी हुए, क्या उनका नाम लेना योग्य नहीं है? फिर कहते हैं मोहम्मद जो है, मोहम्मद उर रसूल अल्लाह। आप अजान में ऐसा क्यों बोलते हो? अल्लाह है तो मोहम्मद उर रसूल अल्लाह, अल्लाह का जो रसूल है वो मोहम्मद है, वो भी पूजनीय है, वो क्यों पूजनीय है? तो इस प्रकार से दोगली रणनीति नहीं चल सकती है। ये लोग ही हमारे हिंदू समाज के लोगों को कहते हैं कि आपके यहाँ ये पूजनीय है, वो पूजनीय है। आप पहले अपने गिरेबान में झांकिए, उसमें शुद्धिकरण लाइए, तब जाकर के हिंदू समाज की ओर देखने का प्रयास कीजिए।
बहुत अच्छी बात है। अब बात करते हैं देश की। आप आए हैं कश्मीर में, अच्छे माहौल दिख रहे हैं, आतंकवाद खत्म होने के कगार पर है और हो ना हो वहां पर रहने वाले जो मुस्लिम हैं वो अगर राष्ट्रवादी सोच के साथ जो वो कहते हैं कि जहां हम सजदा करते हैं वही देश हमारा है, वही वतन हमारा है, तो वहां के लोगों के लिए एक अच्छी खबर है कि वो लोग भी अब आज़ाद फिजा में सांस ले सकेंगे। उनको भी वो आज़ादी होगी जो हम बाकी राज्यों को है, यहाँ के युवाओं को है। वहाँ रोजगार मिलेगा, वहाँ के लोगों को व्यापार के दृष्टिकोण से, बाकी दृष्टिकोण से भी स्वतंत्रताएं मिलेंगी। धारा 370 और 35 ए अगर हटा लिया गया तो क्या आपको लगता है जो असंतुष्ट लोग आज वहां पर पत्थर उठाते थे, ये पत्थरबाज अब उन पर पत्थर मारेंगे जो इनको भ्रमित करेंगे, ऐसा कुछ लगता है आपको?
राष्ट्र हमारे लिए सर्वप्रथम है और कश्मीर हमारे देश का एक अभिन्न हिस्सा है। और जो हमारे पास में कश्मीर है केवल वो ही नहीं, जो कश्मीर और जो पाकिस्तान विधर्मियों के पास में वो भी हमारा ही हिस्सा है। बिल्कुल। और मैं तो ये मानता हूँ कि पाकिस्तान भी हमारा ही हिस्सा है और ये अखंड भारत की जो हम बात करते हैं वो इन सबको एकत्रित किए बिना होगा नहीं। लेकिन फिर भी अगर हम पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर तक की ही बात करें तो वहां तक हिस्सा तो है ही है हमारा, संवैधानिक तौर पर भी है। आपने बात की है कि किस प्रकार से वहां पर जब धारा 370 हटाने की बात हुई है या फिर वहां से जो है आतंकवाद को समाप्त करने की जो बात हुई है, अगर हम फैक्ट्स पर जाएं तो पूरे कश्मीर में सिर्फ चार ऐसे जिले हैं जहां पर इस प्रकार के लोग जो हैं वो थोड़े ज़्यादा एक्टिव हैं, बाकी सभी जिले जो हैं वहां के ऐसे एक्टिव नहीं हैं। और वहां के लोग भी इतने ही शांतिप्रिय हैं जितने कि एक आम नागरिक को शांतिप्रिय होना चाहिए। जो भी धारा 370 का विषय है या 35 ए का विषय है, वहां के लोगों को बहुत ज़्यादा इनकम्फर्टेबल भी फील ना हो, यहाँ के लोग जाकर वहां एकदम से अतिक्रमण की भी दृष्टि ना दिखाएं, क्योंकि इस प्रकार से जो है ना हमारे जो नक्सलाइट जिनको हम एरिया बोलते हैं, उन लोगों ने भी अपने जल जंगल और जमीन को बचाने के लिए ही मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ ऐसा इनिशिएटिव लिया होगा। मैं पहली बार छत्तीसगढ़ में आया हूं, लेकिन कुछ ऐसी स्थितियां हैं जो हमें दिल्ली में बैठ के भी पता लगती है। तो वहां के जो लोग हैं वहां उनकी अभी स्टार्टिंग में अगर आप धारा 370 या 35 ए को हटाते भी हैं और पूरे देश में एक संविधान को लागू करने की बात करते भी हैं, एक झंडा हो, एक संविधान हो, कुछ भी आप लागू करने की बात करें, एकदम से किसी को भी इनकम्फर्टेबल फील कराना ये गलत है। हटे धीरे धीरे जन सामान्य में उसकी एक्सेप्टेंस बने, उन लोगों को बताया जाए। बाकी जो 28 राज्य हैं आप उनके मन में, उनके दिल में आपके प्रति अत्यंत सम्मान की भावना है, उनके दिलों में आपके प्रति प्रेम है, वो आपको किसी प्रकार से दुश्मन की दृष्टि से नहीं देखते हैं। कश्मीर की, जम्मू की जो छवि आज न्यूज़ चैनल्स जो बना रहे हैं उससे हमको बचना चाहिए। स्पष्ट तौर पर बताना चाहिए कि 4-5 जिले ही ऐसे हैं, संपूर्ण jammu kashmir वैसा नहीं है। तो ये भी बताना चाहिए। हटे, बिल्कुल हटे। हम तो कह रहे हैं कि पाक ऑक्यूपाइड जो कश्मीर है, पीओके जो है, वहां तक हमारा तिरंगा फहरना चाहिए, लेकिन बात है कि जन सामान्य को अपने विश्वास में लेते हुए।
ये बहुत अच्छी बात है कि हम वहाँ पर जो सामान्य स्थिति को पाने के लिए हमको चाहिए कि वहाँ के लोगों की भावनाओं को भी समझें और उस हिसाब से आगे बढ़ें। मेरा एक आखिरी सवाल और महत्वपूर्ण सवाल ये है कि हम हिंदू हैं और बाकी और दिगर धर्म के लोग यहाँ पर हैं, ऐसी स्थिति में जब हम कहते हैं कि ईश्वर की मर्जी के बगैर पत्ता नहीं हिलता, तो आज के समय में हिंदू और सनातन धर्म और वैदिक धर्म को जो चोट पहुंच रही है, हमारी जो आंतरिक, हमारी जो इम्यूनिटी पावर है वो कमजोर हो रही है, तो इसके पीछे क्या ईश्वर की मंशा है? ये जो बाकी लोग हैं जो हमको काफिर कहते हैं और हमारे नजर में जो विधर्मी है वो लोग भी हैं इस दुनिया में, तो ईश्वर जब एक है, ओम एक है, तो ईश्वर की क्या मंशा है आपके हिसाब से?
सबसे पहली बात तो ये है कि जहाँ तक हम बात रखें कि भाई जो हमारे से अलग जितने भी धर्म हैं और जो पूर्णतया अलग हैं, जिसमें कि यहूदी है, इस्लाम है और ईसाइयत है। ईसाइयत की मैं बात नहीं करूंगा क्योंकि अब वो पल पल में परिवर्तित हो रहे हैं। इस्लाम की एक विचारधारा है कि उन्होंने माना है कि ईश्वर एक है, ईश्वर का कोई स्वरूप ऐसा आकार नहीं है कि जिसको हम जाके पकड़ सकें, निराकार, निराकार माना है। और मैंने जितने भी उनके स्कॉलर्स डिबेट्स में देखे हैं तो वो सीधे तौर पर कहते हैं कि आप सनातन धर्म कहो, हिंदू एक छत्र छाया है जिसके नीचे राम को पूजने वाला भी है, यानी कि शैव को पूजने वाला भी है, वैष्णव को पूजने वाला भी है, देवी को पूजने वाला भी है, वो कर्मा देवी को पूजने वाला भी है जिसको दिल्ली में कोई नहीं जानता, जिसको यूपी में कोई नहीं जानता, लेकिन ये सब हिंदू हुए। तो वो कहते हैं कि सनातन यानी कि इटर्नल, जिस आदम की वो बात करते हैं उसी को हमारे वेदों में अहम कहा गया है। अहम से आदम, और फिर इनके क्रिश्चियनिटी में जाएं तो उसको एडम बोला गया है। उसी को हमारे यहाँ अर्धनारीश्वर। और जब आप इसी को ही उपनिषदों में पढ़ेंगे, और मैं आप, आपको उपनिषदों के विषय में एक बहुत ही अच्छी जानकारी देना चाहूंगा कि जो प्रचारित नहीं है। औरंगजेब को कहा जाता था कि वो बहुत कट्टर मुगल शासक थे, मुस्लिम शासक थे। उनके एक भाई साहब थे दारा शिकोह। दारा शिकोह ने कहा कि उपनिषद को मैं पढ़ना चाहता हूं और मुझे इसकी बात की अनुमति मिलनी चाहिए। औरंगजेब ने इसके लिए बिल्कुल मना कर दिया। उन्होंने कहा कि ये विधर्मियों के ग्रंथ हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं इनको बिल्कुल पढ़ूंगा, मुझे आनंद आता है उनको पढ़ने में। तो उन्होंने कहा कि हम आपकी सिर कलम करवा देंगे। तो उन्होंने कहा कि मुझे कोई उससे डर नहीं है। उपनिषदों में भी स्त्री और पुरुष तत्व के विषय में, जिसको हम एक्स एंड वाई क्रोमोसोम या फिर अगर हार्मोन्स के हिसाब से देखें तो टेस्टोस्टेरोन एंड द प्रोजेस्टेरोन का विषय किया, उसमें पूरा डिटेल में बताया गया है। तो यहां आकर के जो साइंटिफिक चीजें हैं, और इस्लाम एक पॉइंट पे आकर के आपके साथ में मिक्स है कि वो कहता है कि आप अपने आप को सनातनी बोलो, आप वेदों के ऊपर चलो। वेदों में जो कहा गया है कि निराकार ईश्वर, उसकी जो बात है मानने तलक, वहां तलक हम बिल्कुल फिक्स हैं। आपने जो बात की है कि ईश्वर की मर्जी के बिना तो पत्ता भी नहीं हिलता है, ये ईश्वर को मेरे हिसाब से अति उपमान करके हाइपरबोले में कहा गया है। ईश्वर का ये कार्य नहीं है कि वो पत्ता हिलाए। ये ब्रह्मांड यदि आप 400 अरब वर्ष तक यहाँ से 700 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से रॉकेट भेजते हैं। ये ब्रह्मांड समाप्त नहीं होगा। तो ईश्वर एक है, निराकार है, सर्वव्याप्त। तो क्या ये पृथ्वी पर ही जीवन है? क्या उसका यही काम है कि मैं इमली का पत्ते को पकड़ के हिलाऊं? उसने एक व्यवस्था बनाई है, उसने पृथ्वी बनाई, ब्रह्मांड बनाया, संसार बनाया, जीव बनाए। उसकी मर्जी ये नहीं है कि हम यहाँ बैठें, ये सब इंटरेक्शन करें, बातचीत करें, अपने धर्म की जय करें। उसका कार्य है कि जो मैंने आपको प्रकृति दी है और जो साथ में रहने के लिए जीव दिया है, इनके सबके साथ में कोएग्जिस्टेंस के साथ में रहो, संतुलन के साथ में रहो। वैदिक सनातन सभ्यता यही सिखाती है कि ये कोएग्जिस्टेंस कभी खत्म नहीं होना चाहिए। मैं यहाँ पर एक जो चीज है, धर्म की आपने बात की है, इसमें एक थोड़ा सा विषय मैं जोड़ना चाहूंगा जिससे कि सरलता से सबकी बात समझ में आ जाए। चार प्रकार की सृष्टि है। सबसे पहली है पदार्थ अवस्था, दूसरी है जीव अवस्था, फिर तीसरी आती है प्राण अवस्था, चौथी आती है ज्ञान अवस्था। पदार्थ अवस्था में ये जितना भी आप देख रहे हैं, ये जितने भी जड़ पदार्थ, ये टेबल है, ये माइक है, ये क्या है, ये सब पदार्थ अवस्था है जिसको हम परमाणु से बना हुआ मानते हैं। दूसरा जो आता है हमारा वो है प्राण अवस्था। प्राण यानी कि जो प्राण श्वसन कर रहे हैं, पेड़ पौधे श्वसन कर रहे हैं, ये किससे बने? इससे बने हैं, इसी से निकले हैं। इसको खा करके बनता है जीव अवस्था, यानी कि जिनमें जीवन है। इनमें पेड़ पौधों में जीवन नहीं है। जीवन जिनमें है वो है हमारे जीव जंतु, जानवर, पक्षी, कीट पतंगे। ज्ञान अवस्था इन तीनों के ऊपर डिपेंड और इन सबसे ऊपर ज्ञान अवस्था यानी कि हम पुरुष, वेदों में पुरुष कहा गया है, स्त्री पुरुष, उसमें हिंदू मुसलमान आप कहीं खोज कर दिखा दीजिए, कहीं नहीं मिलेगा आपको। इसलिए हम कहते हैं कि वेद इटर्नल है, वहां पर किसी को धर्म के नाम पर अलग नहीं किया गया। कहा गया है कि मनुष्य, मनुष्य के क्या करने योग्य है, क्या नहीं करने योग्य है। बस बहुत ही क्लियर एंड कट बात है। ये तीनों के तीनों अपने आप में व्यवस्थित हैं। पृथ्वी या फिर जितने भी जड़ पदार्थ हैं, उनसे निकलने वाली घास, उनसे निकलने वाली ऑक्सीजन और ये जीव जंतु, इनकी साइकिल तो ठीक है, लेकिन ये जो मनुष्य है इसने अपनी बुद्धि लड़ानी शुरू कर दी है। जो किताबें थी, जो ईश्वरीय ज्ञान था, उनको बदलना शुरू कर दिया और ईश्वर का स्थान लेने के लिए अपने आप को खलीफा, अपने आप को नबी, अपने आप को अवतार, अपने आप को शंकराचार्य, अपने आप को गॉड का बेटा, ये कहना शुरू कर दिया। क्योंकि इसका दिमाग तेज है। दिमाग तेज भले ही हो या ना हो, इसने इन तीनों का सिस्टम बिगाड़ के रखा हुआ है। हमारे को बिल्कुल यह आदेश नहीं है कि हम यहाँ आके हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई करें। यहाँ हम सब मनुष्य मात्र थे, लेकिन जब राजनीति उधर से होती है तो इधर से जवाब देना अत्यंत आवश्यक हो जाता है। 25 साल की अवस्था तक हम भी पढ़ रहे थे, हम भी नौकरी की तैयारी कर रहे थे, लेकिन अवस्थाएं जब बिगड़ती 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 इस कदर तक बिगड़ गई कि ऐसे ऐसे सवाल उठाए जाने लगे कि मनुस्मृति में स्त्री को पीटने की बात कही गई है, मनुस्मृति में लिखा है ढोल पशु शूद्र नारी, जबकि वो मनुस्मृति का शब्द ही नहीं है। तो ऐसी चीजें जब प्रहार होंगे तो कोई भी व्यक्ति हो, जैसे कि मैं सिविल इंजीनियर था, मैं असिस्टेंट स्टेशन मास्टर का फाइनल एग्जाम क्रॉस कर चुका था, लेकिन जब हमें ये चीजें लगी तो बड़ा आघात पहुँचा। हमने कहा ये तो झूठ है, ये झूठ को क्यों बढ़ावा दिया जा रहा है? तो हमने उस रास्ते से अपना रास्ता बदलना पड़ा और पुनः इस तरफ आना पड़ा और हमने लोगों को समझाना शुरू किया कि ये जो जीवन है हमको यहाँ पर टोपी और चोटी के लिए नहीं बनाया गया है, ये भगवा हरा और लाल करने के लिए नहीं बनाया गया, ये मनुष्य मात्र के जीवन के कल्याण के लिए बनाया गया है। लेकिन यदि आप निराधार क्वेश्चंस खड़े करेंगे तो जवाब हम देंगे। तो ईश्वर को इस प्रकार से ना समझा जाए कि वो पत्ता हिलाने के लिए है। मनुष्य ईश्वर ने अपनी चारों अवस्थाओं को आपस में संयोजन के साथ में, कोऑपरेशन के साथ में रहने के लिए बोला था, लेकिन वो जो डेढ़ सयाना मनुष्य है वो अपनी वजह से पूरी पृथ्वी का सत्यानाश कर रहा है और ईश्वर को इसमें किसी प्रकार से संलिप्त करने की या दोष देने की या दोषी ठहराने की हम कोशिश ना करें।
आज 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 देश, आज भारत देश तीसरे स्थान पर है, तीसरे पायदान पर है। मतलब सात से साढ़े सात अरब लोगों के बीच में आपका हमारा भारत तीसरे पायदान पर है और भविष्य में यही वैश्विक गुरु होगा ऐसा माना जा रहा है। लेकिन इसके लिए सबसे पहले हमको अपने भारत को ठीक ठाक करने की आवश्यकता है। ठीक ठाक का मतलब इन द सेंस कि जो लोग जैसे भी हैं, जितने जितनी भी संख्या में हैं, किसी भी धर्म समाज के हो, इन लोगों को संतुलित करके उस राष्ट्र की जो कल्पना को पूर्ण करने का मंत्र जो है वो आप दीजिए। और मैं इसी के साथ आपसे अनुमति लूँगा, आपके भोजन का भी समय हो रहा है।
तो इसमें देखिए हमारा संदेश सिर्फ इतना सा है कि हिन्दू साम्राज्य दिवस के विषय में हम dhamtari आए हैं और जितने भी हमारे बटे हुए समाज हैं वो सर्वप्रथम ये देखें कि हमारी जो उपज है, जो हमारे बाप दादे हैं, वो कहाँ से निकले, उन्होंने इस आज़ादी के लिए, देशभक्ति के लिए उनको इन्हीं अंग्रेजों ने सात-सात दिन तक चौक पर लटकाए रखा है। उनकी शहादत को हम ना भूलें, उनके बलिदान को हम ना भूलें। किसी भी प्रकार से हम वेटिकन सिटीज में बैठे हुए लोगों के स्लेव ना बने, गुलाम ना बने। सर्वप्रथम जिस नाम पर, जिस ईश्वर के नाम पर, जिस प्रणव के नाम पर, जिस ओम के नाम पर वो आज तक सांकेतिक रूप से एक रहे हैं, वो एक बने रहें। दूसरा, मेरा युवाओं से आवाहन है, पुरानी जो पीढ़ियाँ थी वो चली गई, युवा अपने हाथ में इस पूरी बागडोर को लें, सर्व समाज को गले लगाकर चलें, सर्व समाज में रोटी बेटी का नाता स्थापित करें और उसको समरसता के साथ में चलाकर रखें।
तीसरा मेरा पॉइंट ये है, मानवता के नाम पर एक हूँ। रोड पर यदि आपको कोई भी व्यक्ति घायल दिखे, रोड पर यदि आपको कोई भी व्यक्ति धूप से जूझता हुआ दिखे, प्यासा दिखे, भूखा दिखे, आप कभी उसके सर पे ये मत देखो कि उसके सर पे टोपी है या उसके सर पे चोटी है। सबसे पहले आप एक मानव हो, मानवतावादी धर्म के होने के अनुसार सबसे पहले आप उसकी सेवा करो, क्योंकि ईश्वर ने उसको टोपी या चोटी के साथ पैदा नहीं किया था, वो हमने उसको दिया है। हमने उसको आने के बाद में चोटी रखवाई, हमने आने के बाद उसका खतना किया। ईश्वर ने उसको वैसा नहीं भेजा था, ईश्वर ने तो मनुष्य भेजा था। मनुष्यता के नाते उसकी सेवा करना हमारा सबसे प्रथम धर्म है। तो इसमें दो तीन चीजें हैं जिनका विशेष ध्यान रखें, सर्व समाज को एक रखें, रोटी बेटी का नाता सबके साथ में जोड़कर चलें। तीसरा, मानवता के नाम पर धार्मिक उन्माद को फैलाने का प्रयास ना किया जाए।
तो ये थे हमारे आचार्य अंकुर आर्य जी जो dhamtari आए हुए हैं हिन्दू साम्राज्य दिवस के अवसर पर, और इनकी वाणी को आपने सुना। कहीं पर ऐसा नहीं लगता कि भारत में सिर्फ हिंदू रहे, इनकी बात को सुनने से लगता है इनका कहना है कि भारत में इंसान रहे, मनुष्य रहे, जिनको ईश्वर ने पैदा किया है, उनके ही रहने के लायक है ये भारत, और वो ही रहेंगे इस भारत में जिनके अंदर इंसानियत हो। जाति धर्म की बात करने वालों को बिल्कुल नेग्लेक्ट करें, इन लोगों को ऐसा किनारे करें कि इनको समझ में आ जाए कि वास्तव में जब तक इंसानियत नहीं रहेगा भारत परिभाषित नहीं हो पाएगा। मैं अपने सहयोगी आशीष मिश्रा के साथ तल्लीनपुरी गोस्वामी, MGTV, dhamtari.